कुछ दिन पहले पार्लिमेंट का स्पेशल सेशन अनाउंस हुआ और काफी फैन फेर से पुरानी पार्लिमेंट बिल्डिंग से नई पार्लिमेंट बिल्डिंग में ट्रांजिशन हुआ वो अच्छी बात है और मेन फोकस स्पेशल सेशन का पहले तो मालूम नहीं था यह स्पेशल सेशन क्यूं हो रहा है स्पेकुलेशन काफी हुआ और पिर पता लगा कि इसका मेन फोकस महिला आरक्षन है उसके बाद महिला आरक्षन तो बड़ी अच्छी चीज है उसके बाद ये दो फुटनोट्स हमें मिले एक की महिला आरक्षन करने से पहले महिला आरक्षन देने से पहले हमें सेंसस करना पड़ेगा और दूसरा डिलिमिटेशन करना पड़ेगा और इन दोनों चीज़ों को करने के लिए बहुत साल लगेंगे सच्चाई ये है कि महिला आरक्षन को आज किया जा सकता है 33% आज जो सीट्स हैं लोग सभा में विदान सभा में वो महिलाओं को दी जा सकते हैं कोई complicated मामला नहीं है मगर सरकार वो नहीं करना चाहती है सरकार ने ये देश के सामने रख दिया है मगर reality है कि इंप्लिमेंट आज से 10 साल बाद होगा ये भी नहीं मालूम कि होगा या नहीं होगा तो एक प्रकार से ये distraction tactic है, diversion tactic है diversion किस चीज से हो रहा है diversion OBC census से हो रहा है मैंने Parliament में सिर्फ एक institution के बारे में बात की वो जो हिंदुस्तान की सरकार का center है, core है जो हिंदुस्तान की सरकार को चलाता है cabinet secretary and secretaries और उसमें मैंने एक छोटा सा सवाल पूछा प्रधान मंत्री कहते हैं कि वो OBC के लिए बहुत काम कर रहे हैं अगर प्रधान मंत्री इतना काम कर रहे हैं तो नब्बे में से नब्बे लोगों में से सिर्फ तीन लोग OBC community से क्यों हैं? पहला सवाल दूसरा सवाल मैंने यही analysis analysis budget को देखके की यह पूरा हिंदुस्तान का budget किया है और यह जो OBC officers हैं यह इस budget में से कितना control कर रहे हैं और क्या control कर रहे हैं? आदिवासी क्या control कर रहे हैं? दलित क्या control कर रहे हैं? OBC हिंदुस्तान के 5% budget को control कर रहा है OBC officers तो मुझे बात समझ नहीं आ रही है प्रधान मंत्री हर रोज OBC के बात करते हैं OBC प्राइड के बात करते हैं मगर OBC के लिए किया किया अब जब मैंने यह बात बोली उनका रिस्पॉंस बड़ा इंट्रिस्टिंग है वो कहते हैं कि लोग सभा में हमारा रेप्रेजेंटेशन है लोग सभा में रेप्रेजेंटेशन का क्या लेना देना है मैं कह रहा हूँ कि बजट डिसिजन जो लेते हैं जो बजट को ओफिसर्द हैं जो बजट को कंट्रोल करते हैं 5% OBC निरने ले रहे हैं और मैंने सिर्फ ये सवाल पूछा क्या हिंदुस्तान में OBC के अवादी 5% है ये मैं जानना चाहता हूँ अगर 5% है तो फिर वो ठीक है उसको मैं एकसेप्ट करने के लिए त्यार हूँ मगर अगर वो 5% से ज़ादा है तो मुझे ये पता लगाना है और एक बार मैं मन बना लेता हूँ मैं छोड़ता नहीं हूँ मुझे ये पता लगाना है ये OBC हिंदुस्तान में कितने हैं और जितने हैं उतनी भागीदारी इनको मिलनी चाहिए अब आप किसी लोकसभा में किसी भी MP से पूछ लीजे लोकसभा को Temple of Democracy का आजाता है आप किसी भी BJP के MP से पूछ लीजे कि वो कोई decision लेता है कोई कानून बनाता है कोई कानून बनाने में भाग लेता है किसी से भी पूछ लीजे बिलकुल नहीं ना Congress का MP इस लोकसभा में ना BJP का MP ना कोई और India का MP कोई decision लेता है मतलब MPs को जैसे मंदिर में मूर्ति होती है वैसे मूर्तिया बना रखी है और OBC की वहाँ पे मूर्तिया भर रखी है मगर power बिलकुल नहीं है देश को चलाने में कोई भागीदारी नहीं है ये सवाल मैंने उठाया है कि क्या और हर हर OBC युवा को ये समझना है कि क्या आपको इस देश को चलाने में भागीदारी मिलनी चाहिए हाँ या ना अगर मिलनी चाहिए तो क्या आपकी अबादी 5% है हाँ या ना ये सवाल है और distraction इस बात से हो रहा है BJP को ये जो दो पॉइंट्स है महिला आरक्षन वाले डिलिमिटेशन और सेंसस इनको हटा देना चाहिए और एकदम महिलाओं को जो इज़त मिलनी चाहिए जो रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए जो भागीदारी होनी चाहिए उनको एकदम वो कर दे और कास सेंसस का जो हमने डेटा निकाला था उसको पब्लिक कर दे तो सारे हिंदुस्तान के OBC युवाओं को पता लग जाए वो हैं कितने और निया सेंसस कास बेसिस पे करें थैंक यू और और प्रदान मंत्री को प्रदान मंत्री को अगले भाशन में ये कहना है ये समझाना है देश को कि हिंदुस्तान के सबसे जरूरी 90 अपसर जो है उन में से सिरफ 3 OBC क्यों है ये में सवाल है और मैंने दलितनों और आदिवाजियों के बात ही नहीं की अभी प्रदी आदिश्टान टीज़ी आदिवाज प्रच इथ? अगराज बात हम प्रदी हुझाओ प्रदीज पी चेमाप विए अप्रेश ए जिए प्रचिछन अप्रेश नवी अप्रम फेल्तरृ नवीज़ी तर नवीज़ीड and he said that he is passing a very important law and we agree with him women's reservation is a central step in the empowerment of the women of india and it is a critical step but when we read the fine print we found something very interesting two little subtexts were there number one this will be done after delimitation number two this will be done after census what it means is this bill will be implemented a decade from now it is not going to be implemented today and every woman in india should understand this it is not going to be implemented today it's going to be implemented if it is implemented 10 years from now so this is a diversionary tactic it's a way of making everyone's attention move away the question is what are they moving away from and the answer is the caste census and i'd like to explain why in my research for my speech i looked at how many officers in the government of india the senior most officers are secretaries how many secretaries in the government of india come from the obc community how many come from the dalit community how many come from the tribal community and i was shocked to find that five percent of the secretaries of the government of india sorry three officers in the government of india secretary level are obc first and then i asked another question what budget do they control and they control five percent of the budget obcs dalits tribals all put together control six percent of the budget tribals control point one something of the budget so this is a shocking finding and i said this in parliament my point being that are the obcs five percent of india is that the amount of participation we want of the obc community so the central question is how many obcs are there in india how many different communities are there in india if we want to distribute power to the people of india we have to know this number otherwise we are working without data and so i placed this on the floor of the house and i said look please tell us how many obcs we have the data i know because the government of india has already done the census and all this data is available why is the prime minister not releasing this data and second what is this delay in this census the caste census should be done now and the last caste census data should be released at once now what was the bjp's answer very interesting answer that it doesn't matter how many obcs are in the government of india what matters is that we have mps and mlas who are obc no that's not the point because you can ask any mp or any mla how much they participate in lawmaking how much they participate in how the money in india is spent they will tell you there's no participation so it is almost as if they keep placing these obc mps into the vidan sabha from one side and taking away the real power of the obcs from the other side and as the prime minister keeps saying he's a obc leader i want him to explain why only three obcs are there in the government of india and why the obc community which is the backbone of this country is responsible for only five percent of the budget they have not been able to answer this question in fact when i said it i saw in their face the panic because this is the truth this is what they are trying to distract india from the fact that the large mass of indian people do not have any power from india and i am and i am and and i am hello i am i am i am कि तुम्हें आया आपने पेंडोरा वॉक्स एक तरसे उसको टच कर दिया आप कल ये बात कह चुके अपनी स्पीच में कि भाई ये दो सरकार तो नहीं दे रही सरकार ने तो पास करा दिया अब सवाल उठता है आपका क्या आप आगे चलके सरकार में भी जैसे सेक्रेटरीज हैं सरकार में भी और महिला आरक्षण में भी OBCs के लिए अलग से ब्योस्था करने वाले हैं देखें सिंपल बात स्टेप बाई स्टेप करना है आपको चोट लगती है तो X-ray होती है पता लगाना पड़ता है कि structure में कमजोरी कहा है हड़ी कहां तूटी मैं सिर्फ एक बात कह रहा हूँ पहला कदम X-ray है कि हमें पहले caste census के मादियम से हिंदुस्तान का X-ray करना है कि भई यह हैं कितने लोग ओबिसी कितने हैं अलग-अलग communities कितनी हैं Tribals कितने यह पहले table पर तो रखो decision लेने से पहले अगर हम अपने सामने data की नहीं रखेंगे तो decision कैसे लेंगे वो तो आपने बात की बात की मगर पहले हमारे सामने data रखो data रखोगे मैं आपका जवाब दे दूँगा, आज तो डेटा ही नहीं है, दूसरी बात, मैंने अपने भाशन में कहा, कि आजादी की जो movement थी, वो एक शुरुवात थी, distribution of power, transfer of power to the people of India, हिंदुस्तान के लोगों को power transfer करने का पहला बड़ा कदम था, उसके बाद हमने और कदम लिये हैं, caste census, से जो data निकलेगा, वो हिंदुस्तान की जनता को और power transfer करने का तरीका है, मैं कह रहा हूँ, कि हिंदुस्तान की जो OBCs हैं, दलिट्स हैं, ट्राइबल्स हैं, बाकी लोग हैं, महिलाएं हैं, उनको हमने transfer of power करना है, उनके लिए हमें power transfer करना है, उनके हातों में power डालनी है, foundation वो है, और caste census की जरुवत है, क्योंकि उसको समझे बिजना, हम यह करी नहीं सकते हैं, देखो, हमारे समय जितने भी थे, सही representation होना चाहिए, हमारे समय कम था, वो भी खराब है, इनके समय कम था, कम है, यह भी खराब है, हम chain चाहते हैं, ठीक है, मेरा कहना है, कि जब मैंने यह आकड़ा देखा, मैं हिल गया, मैं बिलीव नहीं कर सकता था, कि नबे सेक्रेटरीज में से, तीनों भी सी कहा है, मैं शौक हो गया, हैनान हो गया, यह क्या हो रहा है, और इसको बदलना है, हिंदुस्तान के जो आम जनता है, गरीब जनता है, उनको पावर देनी है, रहुल जे जिए प्रावजी, आप एक तो बनाफ जनता है, प्रावलिव जनता है, मैं जनता है, on the floor of the house but we will implement it 10 years from now what does that mean that's like the prime minister saying you know we are going to place a bill on OBC caste census in the in the floor of the house and we are going to do it in 30 years what does it mean means nothing so we agree with the bill remove these two clauses and make it happen today and don't insult the intelligence of India's women because India's women understand what you are doing Rahul because we are talking about a special session and it is shocking that a video that is being done in the floor of the house where he is giving a speech in which he calls on record on the mic and he calls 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 on the mic when the sheet on the chin of the building is going to do it how you can see this for the parliament we can see the issue जब UPA के समय में बिल आया था तब अगर यही कोटा जो आज कॉंग्रेस मांग कर रही है अगर दे दिया होता तो यह कानून शायद दस साल पहले बन जाता तो यह जो आप से सवाल पुझा जा रहा है कि आज आप कोटे की बात कर रहे हैं OBC क्योंकि आव विपक्ष में जब स रहे हैं OBC कर तो च्छिए दोल जुट में जापन ज देड देड लेत वीक लेशी आपसक लिए रहा है मुट है झाल जबता है कि लिए आपने से लिए शुटस इंस कि लिए नद्दीश कर रहे हैं OBC सब्सक्रेश क सुट्या लूट सब्सक्राबना सब्सक्ष्श कि आप we should have released at the time um and it should be released now there is no change in our preview this actually uh… so there was near unanimity in the passage of the bills uh… do you think that uh… a wider consultation process should have been followed before bringing the bill uh… the special session we are we are okay with the bill we have supported the bill right please understand the technicality we are in full support of the bill we don't agree with the two little footnotes that have been put in the bill that basically mean that the bill is going to be implemented 10 years from today we support the bill everybody there's nobody in the house who insupportable uh rahul ji my question is that whenever you have a issue, especially if you have a issue, you have a personal attack and you have a personal attack and you have a personal attack. You have to take the OBC and you have to take the OBC and you have to take the OBC. After that, you have to say that I regret that our government will be able to replace it. assumption now that we are in the situation of the bill, how much is out here? The government will be able to replace it, so perhaps the government should take the direktor and the government will be able to replace it, that they will have a very natural attack and then the government will not be able to replace it. What is that? Mugment and the party is there. This is not a fact that the government will be able to replace it, which means the government will become the itself. It's a matter of the government, although the government is doing the same thing, यह related हैं एक है अदानी जी जो देश का पूरा धन अपने हातों में concentrate कर रहे हैं और दूसरा caste senses तो यह related चीज़े हैं और इन दोनों बटन को जब मैं दबाता हूँ जैसे यह दबाता हूँ BJP एकदम जंप करती है तो क्यों करती है क्योंकि वो जो OBC Community है सच मुच में उनको पावर नहीं देना चाती है और वो पावर अदानी जीत के हाथ में concentrate करना चाती है राउल जी आप से सवाल यह है क्योंकि जब आपने लोकसफा में भाशन दिया आपने नभे में से तीन सेक्रेटरी और OBC के जो OBC Community है उसके हालात के बारे में बात करी अगर 2024 में इंडिया ब्लॉक जो आपका बना है वो पावर में आता है तो क्या इन चीजों को आप जल्द से जल्द implement करेंगे क्योंकि बीजेपी साफ दोर पर कह रही है कि आपके भाशन के बाद से साफ लग रहा है कि OBC कार्ट या ब्लॉक या कॉंग्रेस पार्टी खेल रही है तो अगर पावर में आते हैं तो आप क्या सबसे पहले यह यह वो कार्ट की बात करते हैं कार्ट के बारे में सोचते हूं मैं जो हिंदुस्तान की जनता है उनको इंपार करना चाहता हूं और अगर मुझे दिखे कि OBC कम्यूनिटी जो है जो बहुत बड़ी कम्यूनिटी है किसे को नहीं मालूम कितने लोग हैं बट लोग कहते हैं 50% तक हो सकते हैं जब मुझे दिखता है कि एक कम्यूनिटी है जिसमें हिंदुस्तान की 50% आवादी है और गर्वर्मन्ट ब इंडिया की सेक्रेटरीज मे तीन लोग हैं 90 में से 3 और वो 5% बजट को कंट्रोल करते हैं तो मुझे गुसा आता है इरिटेशन होती है इस देश में हो क्या रहा है एक तरफ हम अदानी जी को देश के पूरे इंस्टिटूशन पकड़ाने है नरिंद्र मोदी जी और दूसरी तरफ जो हिंदुस्तान की रीड की हड़ी है जो हिंदुस्तान को चलाते हैं उनको हम हिंदुस्तान को चलाने में सरकार को चलाने में कोई जगे नहीं देते हैं दबा के निकाल देते हैं तो इससे मुझे इरिटेशन हो रही है और जैसे ही हमारी सरकार आएगी हमने वहाँ पे करनाटक में कहा था कि जिस दिन आएगी, उस दिन हमारी 5 guarantees लगू हो जाएगी, यहां भी मैं कह रहा हूँ, हमारी सरकार आएगी, कास census होगा, और देश को पता लगेगा, कि हमारे OBC भाई कितने हैं, दलित भाई कितने हैं, और उनको देश को चलाने में भागीदारी मिलेगी, यह मैं आपको कह रहा हूँ, यह छोटी process नहीं होगी, एक दिन में नहीं होगा, मगर नियत समझिए, आप नरेंद्र मोदी जी कहते हैं, अमिचा जी ने कहा, कि हमने OBC को विदान सबा में, लोक सबा में डाला है, आप मुझे बता दीजिए, कानून बनाने में, बजेट में उनकी क्या भागिदारी है, पहले, 50-60 साल पहले, डिबेट्स होती थी, MPs का रोल होता था, MP कानून बनाते थे, हमारी पार्टी में भी, MPs को हम रोल देते हैं, उनसे बाचीत करते हैं, नारेगा में इन्वाल्व करते हैं, आप किसी भी BJP के MP से पूछ लीजिए, विदान सभा में, किसी भी स्टेट में पूछ लीजिए, सरकार चलाने में उनकी क्या भागिदारी है, जवाब देंगे, हमारा कोई रोल नहीं है, यह जो मैंने मूर्थी के अनलेजी आपको दी है, यह BJP के MP ने मुझे लोकसभा, पुरानी बिल्डिंग में लोकसभा के बाहर बुला है, कि हमें यहाँ पर बैठा रखा है, हमारा फाइदा उठा रहे हैं, हमारी कोई भागिदारी नहीं है सरकार को चलाने में, झाले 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 पर रहे हैं,